प्यारे दोस्तों, aajki is video mein ham aapko batane wale hain Saudi अरब में आज चांद दिखाया नहीं, सऊदी अरब में ईद उल फितर कब है, सऊदी के सुप्रीम कोर्ट ने यानी रॉयल कोर्ट ने ईद को लेकर क्या बयान जारी किया है, और हमारे भारत देश में, हमारे इंडिया में ईद कौन सी तारीख को होगी और चांद किस तारीख को नज़र आएगा। तो आप लोग इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Pathan Voice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दे। दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक के पाक महीने के बाद सबको ईद उल फितर का इंतज़ार रहता है। ईद की तारीख चांद को देखकर तय की जाती है। सऊदी अरब और हमारे मुल्क हिंदुस्तान से एक दिन पहले सऊदी में ईद उल फितर अदा की जाती है। जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होता है, यानी रमज़ानुल मुबारक ख़त्म होना शुरू होता है, तो वैसे ही हम लोगों के जहन में ये बात आती है कि सऊदी अरब में ईद का चांद नज़र आया होगा या नहीं। तो वैसे तो हमको ईद उल फितर की फ़िक्र करने से पहले रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में इतनी इबादत करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उसकी रहमतों बरकतों से हमें नवाज दे और हमारी मगफ़िरत हो जाए। लेकिन प्यारे दोस्तों, हम लोग ये सब छोड़कर सऊदी अरब के चांद में बहुत इंटरेस्ट दिखाते हैं। तो खैर, अब आप जिस लिए इस वीडियो को देख रहे हैं उस टॉपिक के बारे में बात करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज सऊदी अरब के रॉयल कोर्ट ने एक ऐलान किया है कि कल जुमा के दिन 21 अप्रैल को ईद उल फितर मनाई जाएगी। अगर 20 अप्रैल को वहाँ पर ईद उल फितर का चांद नज़र आ जाए तो 21 अप्रैल को ईद उल फितर मनाई जाएगी। यानी अगर आज जुमेरात के दिन चांद नज़र आता है तो जुमा के दिन वहाँ पर ईद मनाई जाएगी। और अगर 20 अप्रैल जुमेरात को चांद नज़र नहीं आता तो जुमा के दिन 21 अप्रैल को रोज़ा होगा और 22 अप्रैल शनिचर को ईद उल फितर होगी। और इंशाअल्लाह तबारक व ताला हम उम्मीद करते हैं कि आज 20 अप्रैल जुमेरात को वहाँ चांद नज़र आना चाहिए इंशाअल्लाह तबारक व ताला। अगर कोई अपडेट निकल कर आता है तो सबसे पहले हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे चैनल को Pathan Voice को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। तो प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं हिंदुस्तान में चांद कब दिखाई देगा और ईद उल फितर कब होगी। तो प्यारे प्यारे दोस्तों, अंग्रेज़ी तारीख के मुताबिक शनिचार के दिन ईद होगी, लेकिन ये कोई फ़िक्स नहीं है। अगर 21 अप्रैल जुमा के दिन चांद नज़र आता है तो हिंदुस्तान में शनिचर 22 अप्रैल को ईद का दिन होगा।
खैर, ये सब चांद के दिखने पर है। जब चांद दिखाई दे या फिर ऐसी कोई अपडेट आ जाए तो सबसे पहले हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दी जाएगी। इसीलिए आपसे एक बार फिर से दरख्वास्त है कि आप लोग हमारे चैनल Pathan Voice को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, क्योंकि जब भी हम चांद के हवाले से कोई नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। हम मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।